नमस्कार, मैं हूं आपके साथ चंद्रश्री राजपूत। आजकल की बिजी लाइफ में ज्यादातर लोग खाना बनाने की टेंशन नहीं लेना चाहते, इसीलिए बाहर से ही खाना मंगवा लेते हैं। सुबह के नाश्ते से लेकर रात के खाने तक सब कुछ ऑनलाइन मिलता है, क्योंकि खाना बिना किसी झंझट और मेहनत के मिनटों में आपके घर पर आ जाता है। इस बढ़ते क्रेज को देखते हुए दिन ब दिन फूड ऑर्डर करने वाले ऐप्स भी बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन अब आपको सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि अगर आप घर में अकेले हैं और बाहर से खाना मंगवाते हैं तो जरा उससे बचिए, क्योंकि महाराष्ट्र के पुणे से एक ऐसी खबर आई है जिसे सुनकर आप सभी हैरान रह जाएंगे। महाराष्ट्र के पुणे से एक लड़की को जबरन किस करने वाले zomato delivery boy को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये घटना येवलेवाड़ी की है। जिसने ये घिनौनी हरकत की है वो 40 साल का एक मुस्लिम समुदाय का व्यक्ति है, जिसका नाम रईस शेख बताया गया है, जो कि पेशे से zomato delivery boy है। आपको बता दें कि अब इन लोगों ने नए नए हथकंडे, नए नए तरीके अपनाने शुरू कर दिए हैं। इस मुस्लिम शख्स पर हिंदू लड़की को जबरन किस करने और लड़की को घर में अकेला पाकर उसे छेड़खानी करने का आरोप है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो लड़की येवलेवाड़ी इलाके की नामित सोसाइटी में रहती है। उसने पुलिस को शिकायत में बताया कि वो इंजीनियरिंग की छात्रा है, इंजीनियरिंग वो कर रही है और कोंढवा के एक कॉलेज में पढ़ती है। 17 सितंबर की रात करीब साढ़े नौ बजे उसने zomato से खाना ऑर्डर किया। उसके बाद जब उसने ये खाना ऑर्डर किया तो रईस नाम का ये मुस्लिम शख्स जो कि डिलीवरी बॉय है वो खाना लेकर उसके अपार्टमेंट में पहुंचता है और उससे पानी पीने के लिए पानी मंगाता है। लड़की ने बताया कि जैसे ही वो पानी लेकर आई वो उससे घर वालों के बारे में पूछने लगा। इस पर उसने कहा कि वो फ्लैट में अपने दो दोस्तों के साथ रहती है जो इस समय अपने घर में घर गई हुई है। बताया जा रहा है कि रईस शेख को जैसे ही पता लगा कि लड़की घर में अकेली है तो उसने दोबारा एक गिलास पानी मांगा और अगली बार जब लड़की आई तो उसका हाथ पकड़कर उससे अपनी तरफ खींच लिया। उसने धन्यवाद कहने का नाटक करते हुए लड़की के गाल पर दो बार किस किया। जाते हुए उसने लड़की से ये भी कहा कि वो उसे अंकल जैसा माने, अगर उसे कभी भी किसी भी तरह की कोई मदद की जरूरत हो तो बेझिझक उसे बोल सकती है। इसके बाद रईस शेख नाम के इस शख्स ने लड़की को व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करने लगा, जिससे वो काफी डर गई। लड़की ने बताया कि पहले वो शिकायत करने से हिचकिचा रही थी, लेकिन जब वो उसे व्हाट्सएप पर मैसेज करने लगा तो वो पुलिस स्टेशन पहुंच गई और उसने उसकी शिकायत दर्ज करवा ली, जिसके बाद पुलिस ने तुरंत मामले पर संज्ञान लेते हुए डिलीवरी बॉय को गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल पुणे पुलिस इस मामले की जांच कर रही है और उसी के आधार पर आगे की कार्रवाई होगी। पुणे में हुई इस घटना से एक बात फिर से सुरक्षा को लेकर कई सवाल खड़े हो गए हैं। शहरों में बड़े पैमाने पर फूड डिलीवरी ऐप के जरिए खाना ऑर्डर किया जाता है। अब सवाल ये है कि क्या फूड डिलीवरी की जो ऐप्स कंपनियां होती हैं अपने कर्मचारियों के दस्तावेजों की जांच करती है या नहीं।
अब यहाँ पर यह सवाल भी है कि क्या जो कंपनियां इन्हें जॉब पर रखती है वो इनकी जांच ठीक से करती है या नहीं? क्या इन दूसरे समुदाय के लोगों ने अब ये नया हथकंडा अपना लिया है जिससे वो हिंदू समाज की लड़कियों के साथ छेड़खानी करने के नए नए तरीके ढूंढे? यहाँ ध्यान देने वाली बात यह भी है कि पूरी दुनिया में ऑनलाइन फूड डिलीवरी का काम होता है और ऐसे में जो लोग खाना या कोई भी सामान बाहर से ऑर्डर करते हैं उन्हें इस बात का खास ध्यान देना है कि सबसे पहले तो आप किसी भी अनजान के लिए अपने घर का दरवाजा ना खोलिए और खास करके उस वक्त जब आप घर में अकेले हों। और अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ भी अजीब हो रहा है, कुछ भी ऐसी गतिविधि आपको अनवांटेड लगती है, तो तुरंत पुलिस या किसी करीबी रिश्तेदार को या आपके आसपास रहने वाले पड़ोसी को इसकी जानकारी जरूर दीजिए, उसे कॉल करके जरूर बताइए, क्योंकि यहाँ पर जो ये लड़की है वो बच गई, इससे ज्यादा भी इस तरीके के लोग कोई और घटना को अंजाम दे सकते थे। हो सकता था कि इससे भी कुछ और भी बुरा हो सकता था इसके साथ में, लेकिन यहाँ पे इस लड़की की खुशकिस्मती थी कि वो बच गई। लेकिन रईस नाम के ऐसे जो दूसरे समुदाय के लोग हैं वो इन इनका ये एजेंडा बन गया है कि किसी ना किसी तरीके से हिंदू लड़कियों को फंसाना, हिंदू लड़कियों के साथ जबरन इस तरीके की गतिविधियां करना जिससे कि उनको भी परेशानी हो। और दूसरा, इनका तो ये काम है ही, हमेशा हम देखते हैं कि जो डिलीवरी करने आते हैं वो लोग अक्सर इस तरीके की कोई ना कोई हरकत करते पकड़े जाते हैं। कभी आपने सुना होगा कि वो लिफ्ट में टॉयलेट करते हुए पकड़े जाते हैं, या फिर जो खाना ऑर्डर करते हैं उसे रास्ते में ही वो आधा खाने लगते हैं, उसे जूठा खाना लोगों तक पहुंचाते हैं। और इस तरह के लोग जो खाने पर ही थूक देते हैं या कुछ भी कर देते हैं, वो खाना वो लोगों को खिलाते हैं। तो आप सोचो इनकी मानसिकता कितनी बेकार और कितनी घटिया है, कितनी ओछी है कि अब ये लड़कियों को, खासकर हिंदू लड़कियों को ये टारगेट कर रहे हैं। और ऐसा जब वो घर में अकेली पाई जाती है, उन्हें ढूंढा जाता है कि घर में इस तरीके की कौन सी लड़कियां हैं, डिलीवरी करने के तरीकों के जरिए उन्हें ढूंढते हैं और फिर उनके साथ इस तरीके की ओछी हरकत करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो रईस नाम का ये मुस्लिम युवक है, इसको गिरफ्तार कर लिया गया है और इस पर एक्शन लेने के लिए पुलिस पूरी तरह से तैयार है। लेकिन आप सतर्क रहिए, क्योंकि सतर्क रहने के लिए यहाँ पे बहुत जरूरी है। अगर आप इस तरीके से अपने घर की बातें किसी अनजान व्यक्ति को बता रहे हैं तो ये बहुत गलत हो सकता है और आने वाले समय में आपके लिए घातक साबित हो सकता है। तो इसी तरह से आप हमारे चैनल को प्यार देते रहिए और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। नमस्कार।